Everyone, welcome back to my YouTube channel Hotspot Study. I am Moin Zarun. I welcome you all on Hotspot Study and hope that you have subscribed our YouTube channel. अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो बराए करम इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें सो that आपको इस तरह की वीडियोस मुस्तकबिल में भी इस चैनल के माध्यम से मिलती रहें। सो, आज हम लोग जामिया मिल्लिया इस्लामिया BA Hons Urdu 2022 का जो Paper हुआ है उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। मैं इसको बहुत ही डिटेल में, बहुत ही तफसील के साथ सॉल्व कराऊंगा। सो वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा और इसके अंदर जो बातें या जो इन्फॉर्मेशन या जो नॉलेज मैं देने की कोशिश करूँगा वो बहुत ही इम्पोर्टेंट नॉलेज रहेगी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए, आप तमाम लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि जो जामिया के अंदर जो पेपर्स होते हैं उनमें जो पार्ट ए होता है तो उसके अंदर 40 question होते हैं। सो 40 question हम लोग सॉल्व करेंगे, लेकिन 40 question के अलावा मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूंगा, जो नॉलेज दूंगा, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, जो एक्स्ट्रा नॉलेज दूंगा वो बहुत ही ज़्यादा अहम है, वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी और आपकी इस इन्फॉर्मेशन से बहुत अच्छे अंदाज में तैयारी भी हो जाएगी। सो, जो भी मालूमात मैं आपको दूं, आपका ये फ़रीज़ा और रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उसको नोट डाउन करते हुए चलें, अपनी डायरी में या कॉपी में उसको उतारते हुए चलें, लिखते हुए चलें, सो that इस तरह के आ, जो क्वेश्चंस हैं वो <clears throat> बार बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और आपके पास वो सारे question, सारे सवालात एक जगह जमा हो जाएंगे। ठीक, ओके, स्टार्ट करते हैं आ, हम वीडियो को। आ, स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं आप लोगों को ये बतला दूं कि इससे पहले हम लोग छः साल की वीडियोस बना चुके हैं। BA Hons Urdu के छः साल के Paper हम लोग सॉल्व करवा चुके हैं। इसी तरीके से अरबिक के भी छः सात साल के Paper हम लोग सॉल्व करा चुके हैं और पर्शियन के भी करा चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए इसी चैनल पे और आपको वो वीडियोस मिल जाएंगी। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं, बहुत ज़्यादा मालूमात के साथ मैं वीडियो बनाता हूँ। ऐसा नहीं है कि आ, जो question है उसका आंसर दिया और उसके बाद अगले question पे आ गए। जितने भी ऑप्शंस होते हैं, चार ऑप्शंस, उनको हम लोग उनका पोस्टमार्टम करने की कोशिश करते हैं, उनको बिल्कुल तराशने की, काटने की कोशिश करते हैं, सो that आपके जो चारों ऑप्शंस हैं वो समझ में आ जाए और आपको मज़ीद मालूमात मुहैया कराई जा सके, प्रोवाइड कराई जा सके। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला question देखते हैं कि पहला question क्या है।
<clears throat> सो पहला question यहाँ पे है कि ज़ैल में से कौन सी तसनीफ़ नज़ीर अहमद की नहीं है, ठीक है। यानी मंदरजा ज़ैल कुछ किताबें लिखी हुई हैं, उनमें से आपको बतलाना है कि कौन सी तसनीफ़, कौन सी किताब नज़ीर अहमद की नहीं है। सो इसमें जो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा मजालिसुन्निसा। C is the right option. ये मजालिसुन्निसा ये आ, डिप्टी नज़ीर अहमद यानी मौलवी नज़ीर अहमद की किताब नहीं है, बल्कि ये किताब है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की। आइए, जब मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का नाम आया है तो इनसे रिलेटेड जितने भी मतलब क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे वो बीए जामिया बीए के पेपर्स में बनते हों या जामिया एमए urdu के पेपर्स में बनते हैं, उनको हम लोग देखते हैं, ठीक। सो <clears throat> मजालिसुन्निसा ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब है, तसनीफ़ है। इसके अलावा मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने तीन सवान उमरियाँ लिखी हैं, आ, वो पूछी जाती हैं एग्ज़ाम में, आप नोट डाउन करते हुए चलें, लिखते हुए चलें। पहले ये हयात सादी, दूसरी है हयात जावेद, तीसरी है यादगार गालिब। देखिए हयात सादी ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने शेख सादी रहमहुल्लाह की ज़िंदगी पर लिखी है, और हयात जावेद ये लिखी है सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में, और यादगार गालिब ये लिखी है गालिब रहमतुल्लाह गालिब गालिब की ज़िंदगी के बारे में ये लिखी है, ठीक। सो तीन सवान उमरियाँ हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की, ये बार बार एग्ज़ाम के अंदर पूछी जाती हैं। हयात सादी शेख सादी रहमहुल्लाह की ज़िंदगी के बारे में लिखी, हयात जावेद मौलाना सर सैयद अहमद ख़ान की ज़िंदगी के बारे में, यादगार गालिब ये गालिब की ज़िंदगी के बारे में लिखी है। तो आप ये तीनों मतलब सवान निगारियाँ लिख लें, वीडियो लंबी हो जाएगी, आपसे गुजारिश है कि आप एंड तक वीडियो को देखिएगा, ठीक। उसके बाद तनकीद पे एक मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब है जो बार बार एग्ज़ाम में पूछी जाती है, वो है मुक़द्दमा शेर व शायरी। मुक़द्दमा शेर व शायरी ये बहुत अच्छी किताब है, आप <clears throat> अगर शेर व शायरी से अगर आपका रुझान है तो आप इस किताब को ज़रूर पढ़िएगा। सो तनकीद पे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब है मुक़द्दमा शेर व शायरी। <clears throat> उसके बाद एक मुस एक मुसद्दस मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी है मसनवी मद्दो जज़र इस्लाम के नाम से, जिसको हम लोग मुसद्दस हाली के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सो मुसद्दस मसनवी मदरो मद्दो जज़र इस्लाम मुसद्दस हाली, ठीक है। उसके बाद नज़मों की अगर आप बात करें, क्योंकि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली शायर भी थे, तो बहुत सारी मतलब मशहूर नज़में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की हैं, जैसे हुब्बे वतन है, बरखारत है, निशात उम्मीद है, मुनाज़रा रहम इंसाफ और मनाजात बेवा और चुप की दाद। ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे जो मतलब पूछे जाते हैं एग्ज़ाम के अंदर। एक बार मैं और रिपीट कर दूं सो that आप अपनी कॉपीज़ में या डायरीज़ में इसको लिख लें। हयात सादी, हयात जावेद, यादगार गालिब, ये तीन सवान उमरियाँ हैं जो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी हैं। एक तनकीद पे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब है मुक़द्दमा शेर व शायरी।
और एक मुसद्दस लिखी है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने मसनवी मद्दो जज़र इस्लाम के नाम से। उसके बाद कुछ नज़में हैं, हुब्बे वतन, बरखारत, निशात उम्मीद, मुनाजरा रहम इंसाफ, मनाजात बेवा, चुप की दाद, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें ये तौबतुन नसूह, इब्नुल वक्त और बनातुन नाश, ये मौलवी नज़ीर अहमद की ये नावल निगारी हैं। आप कह सकते हैं कि नॉवेल्स पे ये सारी मतलब नॉवेल्स हैं मौलवी नज़ीर अहमद की। और मौलवी नज़ीर अहमद को urdu का सबसे पहला नावल निगार तस्लीम किया जाता है। आप इस पॉइंट को नोट डाउन करते हुए चलें, ठीक। और कुछ <clears throat> मशहूर जो नॉवेल्स हैं मौलवी नज़ीर अहमद के, उनमें मिरातुल उरूस का नाम आता है, तौबतुन नसूह का नाम आता है, बनातुन नाश है, इब्नुल वक्त है, रोयाए सादिका है, फ़साना मुब्तला है और अय्यामी। तो ये इतने सारे मशहूर नॉवेल्स हैं जो एग्ज़ाम के अंदर पूछे जाते हैं, जिनसे क्वेश्चंस बनते हैं। मिरातुल उरूस, तौबतुन नसूह, बनातुन नाश, इब्नुल वक्त, रोयाए सादिका, फ़साना मुब्तला और अय्यामी। आप नोट डाउन करते हुए चलें, ठीक। आइए दूसरे क्वेश्चंस पे आते हैं। <clears throat> दूसरा question है, यादगार गालिब किसकी तसनीफ़ है? अभी मैंने इससे पहले बतलाया था आप लोगों को, तो यादगार गालिब किसकी तसनीफ़ हो जाएगी? यादगार गालिब ये तसनीफ़ हो जाएगी मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की। तो राइट ऑप्शन हमारे पास क्या बनेगा? बी, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अल्लामा शिबली नोमानी का नाम आया है, बहुत ही मशहूर हस्ती हैं, इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ख़ास तौर से इनकी जो किताबें हैं, जो मशहूर मशहूर इन्होंने किताबें लिखी हैं, उन पे क्वेश्चंस बनते हैं। आइए मैं आप लोगों को किताबें बतला दूँ। इनकी जो मशहूर किताबें हैं, एक अल-मामून है, एक अल-फ़ारूक है, एक अल-गज़ाली है, एक सीरतुन नु'मान है और एक सीरतुन नबी है। ये पांच मशहूर किताबें हैं। एक और मशहूर किताब जो एग्ज़ाम में पूछी जाती है, उस पर आगे question भी आएगा इसी Paper में, वो है मुवाज़ना अनीसो दबीर, मुवाज़ना अनीसो दबीर, ठीक। सो अल-मामून ये अल्लामा शिबली नोमानी ने लिखी थी, जो हारून रशीद के जो बेटे थे मामून रशीद, उनकी ज़िंदगी के बारे में ये लिखी है, ये सवान उमरी है। और अल-फ़ारूक ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के बारे में लिखी। और अल-गज़ाली ये इमाम गज़ाली की ज़िंदगी के बारे में लिखी थी, ये सवान उमरी। उसके बाद सीरतुन नुमान ये शिबली नोमानी ने इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह की ज़िंदगी के बारे में लिखी। उसके बाद ये सीरतुन नबी ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में लिखी थी, ठीक। सो इतने सारे क्वेश्चंस हैं, आप एक शख्स से इतने सारे मतलब मैं आप लोगों को मतलब ऑप्शंस बतला रहा हूँ, इतने सारे मतलब क्वेश्चंस बतला रहा हूँ। शिबली नोमानी से मैंने आपको कितने बतला दिए? छः क्वेश्चंस बतलाए जो एग्ज़ाम में मतलब बार बार पूछे जाते हैं। ये छः किताबें मैंने बतलाई हैं, ये छः क्वेश्चंस ही हो गए, ठीक।
उसके बाद आइए तीसरे question पे हम लोग आते हैं। जिस नज़्म में शहरों की बदनज़मी, बदहाली और बर्बादी का ज़िक्र होता है उसे क्या कहते हैं? देखिए, कोई भी ऐसी नज़्म हो जिसके अंदर मतलब शहरों की बदनज़मी, अफरा तफरी का माहौल जिसमें बयान किया गया हो, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसको हम लोग शहर आशूब कहा जाता है, ठीक। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। ये शहर आशूब की ये तारीफ़ भी है और शहर आशूब इसी को कहा जाता है, ऐसी नज़्म को कहा जाता है जिसमें किसी भी शहर की आ, आप कह सकते हैं कि बदनज़मी का बयान हो या बदहाली का बयान हो या अफरा तफरी का माहौल या बर्बादी का जिसमें मतलब ज़िक्र किया गया हो, तो उसको शहर आशूब कहते हैं। उसके बाद आ, हम लोग ऑप्शंस देखते हैं कि ए ऑप्शन भी लेंगे, बी भी लेंगे और उसके बाद डी भी लेंगे हम लोग। आइए पहला ऑप्शन हम लोग लेते हैं, वासोख्त किसे कहते हैं? वासोख्त नज़्म की वो किस्म है शायर जिसमें महबूब की वफ़ा के किस्से बयान करता है, उसको वासोख्त कहते हैं। एक बार आप और सुन लीजिए, नज़्म की वो किस्म शायर जिसमें महबूब की वफ़ा के किस्से बयान करता है उसे वासोख्त कहा जाता है, ठीक। उसके बाद मरसिया किसे कहते हैं? मरसिया मरसिया कहा जाता है ऐसी नज़्म को जिसमें किसी की मौत पर इजहार गम किया गया हो और उसकी खूबियाँ बयान की गई हों, उसको हम लोग मरसिया कहते हैं। मरसिया आमतौर से वो नज़्म होती है जिसमें किसी की मौत पर शायर इजहार गम करता है और उसकी खूबियाँ बयान करता है, तो ऐसी नज़्म को मरसिया कहते हैं। <laughs> उसके बाद देखते हैं कसीदा किसे कहते हैं। देखिए, कसीदा उन अशार को कहा जाता है जिनमें किसी की मद या हिज्व बयान की जाए, यानी जिसमें किसी की तारीफ़ या आप कह सकते हैं बुराई बयान की जाती है, तो ऐसे अशार को कसीदा कहा जाता है, ठीक। आइए चौथे question पे आते हैं। चौथा question है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। सो इस शेर में कौन सी सिफत है? तो इस शेर में शायर ने तशबीह बयान की है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। अब मैं इन सब की आप लोगों के सामने तारीफ़ करूँगा सो that ये सारी चीज़ें आपके सामने क्लियर हो जाएं। ये urdu कवायद हैं जो एग्ज़ाम में मतलब बार बार आते हैं, चाहे आप BA urdu की बात करें या Jamia BA MA Urdu की बात करें, तो इस तरह के मतलब कवायद से रिलेटेड भी एग्जामिनर question पूछता है, ठीक। सो <clears throat> सबसे पहले हम लोग इस्तिआरा तशबीह के बारे में ही देख लेते हैं, तशबीह किसे कहते हैं। तशबीह जब एक चीज़ या शख्स की सिफत को किसी दूसरी चीज़ के मानिंद बतलाया जाए तो उसे तशबीह कहते हैं, जैसे चांद सा चेहरा, कली सी मुस्कान, ठीक। सो तशबीह जब एक चीज़ या शख्स की सिफत को किसी दूसरी चीज़ के मानिंद बतलाया जाए तो उसे तशबीह कहते हैं, जैसे चांद सा चेहरा, कली सी मुस्कान। अब आ, सवाल पैदा होता है कि मुशब्बा और मुशब्बा भी इनमें मतलब कौन सा होगा। मुशब्बा यानी जिसको तशबीह दी जाए और मुशब्बा भी जिस चीज़ से तशबीह दी जाए उसे मुशब्बा भी कहेंगे। सो मुशब्बा जैसे चेहरा और मुस्कान, और मुशब्बा भी चांद और कली, ठीक।
उसके बाद आइए देखते हैं कि इस्तिआरा किसे कहते हैं। इस्तिआरा किसी लफ्ज़ को उसके असल माने के अलावा किसी दूसरे माने में इस्तेमाल करने को इस्तिआरा कहते हैं। जैसे किसी बहादुर आदमी को देखकर कोई कहे कि देखो शेर आ रहा है, शेर आ रहा है, ठीक। सो इस्तिआरा किसी लफ्ज़ को उसके असल माने के अलावा किसी दूसरे माने में इस्तेमाल करने को इस्तिआरा कहते हैं। जैसे कोई बहादुर आदमी है तो उसको देख के कोई दूसरा शख्स कहे कि देखो शेर आ रहा है, ठीक। उसके बाद ईहाम किसे कहते हैं? ईहाम कलाम में ऐसे लफ्ज़ का इस्तेमाल करना जिसके दो माने निकलते हों और दोनों से शेर के अलग अलग मतालिब निकाले जा सकते हों, उसे हम लोग ईहाम कहते हैं, ठीक। <clears throat> यानी कलाम में ऐसे लफ्ज़ का इस्तेमाल करना जिसके दो माने निकलते हों और दोनों से शेर के अलग अलग मतालिब निकाले जा सकते हों, उसे ईहाम कहा जाता है, ठीक। उसके बाद तलमीह किसे कहते हैं? तलमीह देखेंगे हम लोग, तलमीह किसे कहा जाता है, ठीक। सो तलमीह ही कहते हैं शेर में किसी तारीख़ी वाक़े, किस्से या नुक्ते की तरफ इशारा हो तो उसे तलमीह कहते हैं। जैसे इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई, यानी कोई ऐसी नज़्म है या कोई ऐसा शेर है जिसमें शायर ने तारीख़ी वाक़े को बयान किया है या तारीख़ी किस्से को या तारीख़ी नुक्ते की तरफ इशारा किया है तो उसे तलमीह कहते हैं। जैसे ग़ालिब का एक बहुत ही मशहूर शेर है, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। तो ग़ालिब ने इस शेर के अंदर मरियम अलैहिस्सलाम का जो किस्सा है उसको बयान किया है, ठीक। आइए पाँचवें question की तरफ चलते हैं। मैं बार बार मतलब इस बात का जिक्र कर रहा हूँ कि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी क्योंकि मैं सारी चीज़ों को लेके चल रहा हूँ, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो बना रहा हूँ, सो that आप सारे कवायद को अच्छे अंदाज में समझ लें और जो जिस जिस शख्सियत का तज़किरा आ रहा है उसने जो जो मतलब मशहूर किताबें लिखी हैं या उनके बारे में जो question बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों के सामने लेके चल रहा हूँ, ठीक है। हम लोग 40 question Paper पे हल कर रहे हैं, लेकिन असलन अगर देखा जाए तो 400 क्वेश्चंस हम लोग मतलब कॉपी और कलम के थ्रू मतलब सॉल्व कर रहे हैं, ठीक। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो को बराए करम ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियो हम चाहते हैं कि हर बच्चे के पास पहुँचे और हर बच्चा मतलब जामिया का जब भी फॉर्म भरे तो उसका सिलेक्शन हो जाए, वो सिलेक्टेड स्टूडेंट्स की लिस्ट में उसका नाम आए, ठीक। उसके बाद पांचवा यहाँ पे पांचवा यहाँ पे मतलब question है, शेर में किसी तारीख़ी वाक़े, किस्से या नुक्ते की तरफ इशारा हो तो उसे क्या कहते हैं? अभी मैंने ऊपर भी आप लोगों को बतलाया था उसे क्या कहा जाता है, उसे हम लोग तलमीह कहते हैं, ओके। आ, उसके बाद तज़ाद देखते हैं कि तज़ाद किसे कहा जाता है। देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि कवायद से बहुत question जामिया के अंदर आते हैं, ठीक है। तो आप जितने भी कवायद मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ, तारीफ़ बतला रहा हूँ, तो आप इन कवायद को लिखते हुए चलें सो that आप जब भी मतलब तैयारी करने बैठें तो आपके सामने ये चीज़ें रहें और आप इज़िली इन चीज़ों को मतलब मुँह ज़बानी याद कर सकें, ठीक है। सो तज़ाद कहते हैं शेर के एक या दोनों मिसरों में से ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करना जिनके माने आपस में मुतज़ाद हों, उसे तज़ाद कहा जाता है। तज़ाद यानी उल्टा, ठीक है। सो शेर के एक मिसरे में या दोनों मिसरों में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करना जिनके माने आपस में अगर मुतज़ाद हों तो उन्हें हम तज़ाद कहते हैं, ठीक। उसके बाद आइए देखते हैं कि गुलू किसे कहा जाता है। गुलू, गुलू कहते हैं शेर में किसी की तारीफ़ में हद से ज़्यादा तजावुज़ या आगे बढ़ जाने को गुलू कहते हैं, ठीक। <clears throat> उसके बाद लफ़ो नश्र किसे कहते हैं? लफ़ो नश्र कहा जाता है किसी एक शेर में कुछ अल्फाज को लपेट कर बयान करना, फिर दूसरे शेर में उन अल्फाज को खोल देना, उसको लफ़ो नश्र कहते हैं, ठीक। आइए छठे question की तरफ अब हम लोग रुख करते हैं। मसनवी गुलजार नसीम के शायर कौन हैं? देखिए मसनवी गुलजार नसीम के जो शायर हैं वो पंडित दया शंकर नसीम हैं। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद मीर हसन का यहाँ पे नाम आया है, तो मीर हसन ने एक बहुत ही मशहूर मसनवी लिखी है जो बार बार एग्ज़ाम में आती है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है सहरुल बयान, ठीक। सो सहरुल बयान ये मीर हसन की मसनवी का नाम है, ये बार बार एग्ज़ाम के अंदर पूछी जाती है, ठीक है। उसके बाद सातवां यहाँ पे question है, जब किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाए तो उसे क्या कहते हैं? जाहिर सी बात है जब किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है तो उसे मुबालगा कहते हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। आइए देखिए कवायद बहुत बार आ रहे हैं, कवायद के जो question हैं वो बहुत बार पूछे जा रहे हैं, इसी वजह से मैं कह रहा हूँ जितने भी कवायद या जितनी भी इंफॉर्मेशन या मालूमात मैं आपको दे रहा हूँ आप उसको नोट डाउन करते हुए चलें, ठीक। हाँ, आप चाहे वीडियो को मतलब बार बार रोक के करें या स्लो मोशन पे लगा के चलें, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इन सब चीज़ों को नोट कर लें। इस तरह की चीज़ें I think किसी भी यूट्यूब चैनल पे नहीं बताई जाती हैं, ठीक है। और इतने इन्फॉर्म इन्फॉर्मेशन के साथ I think कोई भी शख्स आपको इस तरह की चीज़ें नहीं बतला सकता, ठीक। सो हुस्न तालील किसे कहते हैं? आइए देखते हैं हुस्न तालील किसे कहते हैं। सो हुस्न तालील कहा जाता है कि कलाम में किसी बात का वो सबब बयान करना जो हकीकत में उसकी वजह ना हो, हुस्न तालील कहलाता है। एक बार और सुन लीजिए, कलाम में किसी बात का वो सबब बयान करना जो हकीकत में उसकी वजह ना हो, हुस्न तालील कहलाता है, ठीक। आ, उसके बाद यहाँ पे है तजनीस। तजनीस किसे कहते हैं? दो लफ्ज़ों का लफ्ज़ में मुशाबे और माने में मुख्तलिफ़ होना तजनीस कहलाता है, ठीक है। इस्तियारा इससे पहले आ चुका है, मैं बतला दिया हूँ, ठीक है, मैंने बतला दिया है इस्तियारा। उसके बाद आठवां यहाँ पे question है, गुरेज़ किस सिन्फ का जुज़ है? गुरेज़ अगर आप देखें तो किस सिन्फ का जुज़ हो जाएगा? गुरेज़ हो जाएगा कसीदे का जुज़। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी, कसीदा, ठीक है। आइए देखिए, गज़ल के भी मतलब अज्जा पूछे जाते हैं, समटाइम्स मसनवी के एग्जामिनर पूछता है, समटाइम्स आपसे मरसिया के पूछता है, ठीक है। सो ये ये चारों जो ऑप्शंस हैं मैं सबके आपको अज्जा बतलाऊंगा, ठीक। देखिए अज्जा किसे कहा जाता है? अज्जा I mean जैसे मरसिया है तो मरसिया किन चीज़ों से मिलके बनेगा उसको अज्जाए तरकीबी बोलते हैं, ठीक। सो कसीदे के जो अज्जाए तरकीबी हैं उसमें आप देखेंगे फ़र्स्ट नंबर पे तशबीब, सेकंड नंबर पे गुरेज़, थर्ड नंबर पे मदह, चौथे नंबर पे दुआ या हुस्न तलब। तो ये चार मतलब कसीदे के मेन अज्जा हैं, तशबीब, गुरेज़, मदह, दुआ या हुस्न तलब, ठीक। उसके बाद गज़ल किन चीज़ों से मिलके बनती है? गज़ल के अंदर मतला होता है, मक्ता होता है, रदीफ़ होता है और काफ़िया होता है। सो ये चारों चीज़ें होती हैं जो गज़ल को अच्छे अंदाज़ में मतलब बनाती हैं, ठीक। उसके बाद मसनवी के हम अगर अज्जाए तरकीबी की बात करें तो इसमें आप देखेंगे हम्द है, नात है, मनक़बत है, मनाजात है, मदह बादशाह या उमरा है, सबब तालीफ़ है और असल किस्सा। सो मसनवी के अज्जाए तरकीबी में हम्द, नात, मनक़बत, मनाजात, मदह बादशाह या उमरा, सबब तालीफ़, असल किस्सा, ठीक। उसके बाद मरसिया के अज्जाए तरकीबी की अगर मैं बात करूं तो मरसिया के अज्जाए तरकीबी में आपको क्या मिलेगा? चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रज्ज़, जंग, शहादत और बैन। सो चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रज्ज़, जंग, शहादत, बैन। तो ये तमाम चीज़ों के अज्जाए तरकीबी मैंने आपको काउंट करवा दिए हैं, लिखते हुए चलें बराए करम। उसके बाद नवा यहाँ पे question है, नॉवेल उमराव जान अदा में किस शहर की तहज़ीब व मुआशरत की अक्कासी की गई है? सो नॉवेल उमराव जान अदा में लखनऊ जो शहर है उसकी मतलब जो तहज़ीब है, जो वहाँ का कल्चर है, उसको मतलब बयान किया गया है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी, ठीक। देखिए इससे पहले हम लोग मतलब छः साल की वीडियोस बना चुके हैं, छः साल के Paper सॉल्व करा चुके हैं Jamia BA Hons Urdu के, और जिस अंदाज़ में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उसी अंदाज़ में वो पुराने Paper भी मैंने सॉल्व किए हैं। तो आप उनको भी मतलब उन वीडियोस को बराए करम देख लें, चाहे आप अरबिक के अगर देखना चाहें तो आप अरबिक की प्लेलिस्ट में चले जाइए, urdu के अगर देखना चाहते हैं तो आप urdu की प्लेलिस्ट में चले जाइए, आपको सात सात साल के पेपर्स सॉल्व वहाँ पे मिल जाएंगे। उन वीडियोस को बार बार देखिए, पंद्रह से बीस बार देखिए और एग्ज़ाम के अंदर अच्छा स्कोर करिए।
उसके बाद दसवां यहाँ पे question है, रिसाला तहज़ीबुल अखलाक किसने जारी किया था? रिसाला तहज़ीबुल अखलाक ये जारी किया था सर सैयद अहमद ख़ान ने। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। आ, अब देखिए सर सैयद अहमद ख़ान का नाम आया है तो सर सैयद अहमद ख़ान से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं एग्ज़ाम के अंदर। आइए मैं आपको सर सैयद अहमद ख़ान से जो मिलते जुलते जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे मैं बतलाता हूँ, और जो क्वेश्चंस एग्ज़ाम में आते हैं वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पे बतला दूँगा। ओके, सो सर सैयद अहमद ख़ान की पैदाइश कहाँ हुई थी? सबसे पहला question ये सर सैयद के बारे में। सो सर सैयद की जो पैदाइश हुई है सत्रह अक्टूबर 1817 दिल्ली के अंदर, ठीक। पैदाइश सत्रह अक्टूबर 1817 दिल्ली के अंदर, इंतकाल 28 मार्च अठारह सौ अट्ठानवे अलीगढ़ के अंदर, ठीक। और जामा मस्जिद अलीगढ़ की जो जामा मस्जिद है और वहीं पे इनकी मतलब कब्र है। और इनके जो वालिद का नाम था सैयद मोहम्मद मुत्तकी और वालिदा का नाम अज़ीज़ुन्निसा, ठीक। दादा का नाम सैयद हादी और नाना का नाम ख्वाजा फरीदुद्दीन अहमद, ठीक। और बीबी का नाम था पारसा बेगम, ठीक। और इसके अलावा अगर आप इनके बेटों के नाम की बात करें तो हामिद और महमूद इनके दो बेटे थे और एक बेटी थी, ठीक। सो एक बार और सुन लीजिए, सत्रह अक्टूबर 1817 अलीगढ़ के अंदर इनकी दिल्ली के अंदर इनकी पैदाइश हुई और इंतकाल होता है 28 मार्च अठारह सौ अट्ठानवे अलीगढ़ के अंदर। वालिद का नाम सैयद मोहम्मद मुत्तकी, वालिदा का नाम अज़ीज़ुन्निसा, दादा का नाम सैयद हादी, नाना का नाम ख्वाजा फरीदुद्दीन अहमद और बीवी का नाम पारसा बेगम और इनके दो जो बेटे थे हामिद और महमूद, ठीक है। उसके बाद इन इनके इनके जो ओहदे और मुनासिब हैं उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं कि मुलाजमत का आगाज़ कब किया, या तबादला इनका कब हुआ, या सदर अमीन इनको कब बनाया गया, या सदर सुदूर कब बनाया गया, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बतलाता हूँ, ठीक है। सो मुलाजमत का आगाज़ इनका हुआ अठारह सौ अड़तीस में और नायब मुंशी ये बनाए गए आगरा कमिश्नरी में अठारह सौ उनतालीस में। उसके बाद जज बने थे मैनपुरी में अठारह सौ इकतालीस में। फिर उसके बाद सदर अमीन बने थे बिजनौर में अठारह सौ पचपन में। फिर उसके बाद इनके मतलब बहुत सारे ट्रांसफ़र हुए थे, अली गाज़ीपुर से अलीगढ़ हुआ, अलीगढ़ से बनारस हुआ, बनारस से फिर इन, इनका इंग्लिस्तान का जो सफ़र था अठारह सौ उनहत्तर में। इससे ये क्वेश्चंस बनता है कि बनारस से इंग्लिस्तान का जो सर सैयद ने सफ़र किया था वो किस सन में किया था, तो अठारह सौ उनहत्तर में इन्होंने किया था, 1869 में, ठीक है। फिर लंदन से इंडिया इन्होंने वापसी की थी 1970 के अंदर, 1870 के अंदर सॉरी, ठीक। उसके बाद तसनीफ़ जो इनकी किताबें वगैरह हैं उनसे मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं जो सारी जो किताबें हैं मैं आपको बतलाता हुआ चलूँ। रिसाला क़वायद urdu, सर सैयद की सबसे पहली तसनीफ़ है रिसाला क़वायद urdu. उसके बाद है जाम जम, फिर है जिलाउल क़ुलूब बिज़िक्रिल महबूब, ठीक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है जिलाउल क़ुलूब बिज़िक्रिल महबूब। उसके बाद आसारुस सनादीद, आसारुस सनादीद, फिर है कलिमतुल हक, फिर है सुन्नत दर्द बिदात, फिर तारीख़ सरकशी बिजनौर, फिर है असबाब बगावत हिंद, ठीक। तो ये सारी मतलब मशहूर किताबें हैं। इसके बाद एसेस ऑन प्रॉफेट मोहम्मद, इसका इन्होंने तर्जुमा किया था ख़ुतबात अहमदिया के नाम से। आ, उसके बाद तफसीरुल कुरान, ये इनकी किताब है। रिसाला तहज़ीबुल अख़लाक, ये अलीगढ़ से निकालते थे। इसके अलावा एक इनकी और किताब है तबयीनुल कलाम फ़ी तफसीर तौरात वल इंजील अला मसअलतिल इस्लाम, ठीक। सो इतनी सारे मतलब इनकी मशहूर किताबें हैं। अगर आप इदारे और तंजीमों की बात करें तो मुरादाबाद में सबसे पहले इन्होंने मदरसे की बुनियाद डाली थी अठारह सौ उनसठ में। फिर मोहम्मडन लिटरेरी सोसाइटी ये कलकत्ता में इन्होंने कायम की थी अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ तिरसठ में। उसके बाद गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम ये अठारह सौ चौंसठ के अंदर हुआ था। फिर गाज़ीपुर में अंग्रेज़ी मदरसे का क़याम इन्होंने किया था अठारह सौ चौंसठ में। फिर आ, फिर अगर आप देखें मदरसतुल उलूम का मदरसतुल उलूम का अलीगढ़ में इन्होंने क़याम किया था। उसके बाद मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज का संग बुनियाद पड़ा था, जो आजकल जिसको हम लोग अलीगढ़ के नाम से जानते हैं, अठारह सौ सतहत्तर में। आ, उसके बाद अगर आप एजा एजाज़ात और ख़िताबात की बात करें तो जवादुद्दौला इनको ख़िताब दिया गया था अठारह सौ बयालीस में मुग़लिया दरबार से। और इसके अलावा सर का इनको जो ख़िताब मिला है, आप कहते हैं ना कि सर सैयद अहमद ख़ान, तो जो सैयद से पहले आ, सर लगा हुआ है, तो ये सर का जो ख़िताब दिया था वो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इन, इनको दिया था अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है। उसके बाद अलीगढ़ तहरीक में अगर आप सर सैयद के रुफ़क़ा की बात करें तो बहुत सारे लोग थे, मौलवी अब्दुल हक थे, मौलवी ज़काउल्लाह थे, इसी तरीके से वक़ारुल मुल्क और मोहसिनुल मुल्क वगैरह थे, मौलवी समीउल्लाह ख़ान वगैरह थे, ठीक है। ओके, तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन ये सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में है। आ, उसके बाद आइए आगे देखते हैं कि ग्यारह नंबर question क्या है। सो ग्यारह नंबर, आ, इसके अलावा इसमें और भी लोग हैं जैसे कलीमुद्दीन अहमद हैं। सो कलीमुद्दीन अहमद ये नक्काद के तौर पे मशहूर हैं और इनकी अगर आप किताबों की बात करें तो इनकी मशहूर जो किताबें हैं urdu शायरी पर एक नज़्म, कलीमुद्दीन अहमद की ये किताब है, उन्नीस सौ चालीस में इसको इन्होंने पब्लिश किया था, urdu शायरी पर एक नज़्म। इसके बाद सेकंड नंबर पे जो इनकी मशहूर किताब है urdu तनकीद पर एक नज़र। उसके अलावा तीसरी जो किताब है कलीमुद्दीन अहमद की इकबाल एक मुताला। उसके अलावा चौथी जो किताब है urdu ज़बान और फ़न दास्तान गोई। उसके अलावा पांचवी किताब अपनी तलाश, ये बायोग्राफ़ी है कलीमुद्दीन अहमद की, ठीक है।
और पद्म श्री अवार्ड से इनको नवाजा गया है। इसी तरीके से इनका एक मशहूर कौल है जिससे मतलब question बनता है कि गज़ल नीम वहशी सिनफ़ सुखन है। ये कलीमुद्दीन अहमद का मशहूर कौल है। सो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको कलीमुद्दीन अहमद के बारे में दी। कलीमुद्दीन अहमद ये नक़ाद के तौर पे मशहूर हैं और इनका मशहूर कौल है गज़ल नीम वहशी सिनफ़ सुखन है। पद्म श्री अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है। इसके अलावा अगर आप किताबों की बात करें तो urdu शायरी पर एक नज़र और urdu तनकीद पर एक नज़र, इकबाल एक मुताला, urdu ज़बान और फ़न दास्तान गोई और अपनी तलाश, ये पांच मतलब कलीमुद्दीन अहमद की मशहूर किताबें हैं। ठीक, उसके बाद ग्यारहवां यहाँ पे question है, तरक्की पसंद तहरीक के बानी कौन है? तरक्की पसंद तहरीक के जो बानी है वो सज्जाद ज़हीर हैं। सो सज्जाद ज़हीर तरक्की पसंद तहरीक के बानी है। राइट ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन हमारे पास बनेगा सी। सज्जाद ज़हीर से मुतालिक जो क्वेश्चंस बनते हैं वो सिंपल यही question है कि तरक्की पसंद तहरीक के बानी कौन है। ये फर्स्ट question जो तरक सज्जाद ज़हीर से बनता है। तरक्की पसंद तहरीक को कब फाउंड किया गया था? 1936 के अंडर इसको फाउंड किया गया था तरक्की पसंद तहरीक को। सो 1936 में तरक्की पसंद तहरीक को फाउंड किया गया था। कितने कॉन्फ्रेंसेस हुए थे? आठ कॉन्फ्रेंसेस हुए थे तरक्की पसंद तहरीक के। इसके अलावा थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बतला दूं तरक्की पसंद तहरीक का, आप उसको Subjective के अंदर भी लिख सकते हैं। सो देखते हैं कि तरक्की पसंद तहरीक क्या है। देखिए, urdu की अदबी तहरीकों में तरक्की पसंद तहरीक सबसे ज़्यादा ताकतवर और देरपा असरात की हामिल तहरीक थी। आप इसको लिखते रहिएगा अपनी मतलब कॉपी में, वीडियो को पॉज करके स्टॉप करके लिखिएगा, ठीक है। सो urdu की अदबी तहरीकों में तरक्की पसंद तहरीक सबसे ज़्यादा ताकतवर और देरपा असरात की हामिल तहरीक थी। इसने जहाँ सियासत, समाज और तहरीक आज़ादी पर अपने असरात कायम किए, वहीं urdu ज़बान व अदब पर भी इसके असरात बड़े पैमाने पर मुरत्तब हुए। चूँकि इस तहरीक से urdu के अदीब, शायर और कलमकार हज़रात बड़ी तादाद में वाबस्ता थे, इसलिए इस तहरीक ने urdu की कई असनाफ़ मसलन अफ़साना, नावल, शायरी, तनकीद वगैरह में लिसानी और फ़िक्री दोनों सतहों पर तब्दीलियाँ पैदा की और अदब के साथ साथ समाजी इस्लाह में नुमायाँ किरदार अदा किया। ठीक, इतना मतलब आप लिख सकते हैं तरक्की पसंद तहरीक के बारे में। ठीक, आइए अगला question देखते हैं। question नंबर बारह, अफ़साना टोबा टेक सिंह किसकी तसनीफ़ है? देखिए, अफ़साना टोबा टेक सिंह ये तसनीफ़ है आ, मंटू की, सादत हसन मंटू। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। <laughs> देखिए, मंटू के जो अफ़साने हैं, जो <clears throat> मशहूर मशहूर अफ़साने हैं जो एग्ज़ाम में मतलब आपसे पूछे जा सकते हैं, जो एग्ज़ाम में मतलब आपसे बार बार पूछे जा सकते हैं, उनमें मतलब ठंडा गोश्त, टोबा टेक सिंह, बू, खोल दो, काली शलवार, आंखें, औरत ज़ात, नया कानून, अनारकली आम। ये मंटू के मतलब मशहूर अफसाने हैं। <clears throat> एक बार मैं और आपको बतला दूँ, ठंडा गोश्त, टोबा टेक सिंह, बू, खोल दो, काली शलवार, आंखें, औरत ज़ात, नया कानून, अनारकली आम। देखिए जो बू बू इस तरीके से है, ठीक है, ये मंटू का अफसाना है, ठीक। <clears throat> उसके बाद अगला नाम यहाँ पे आया है कृष्ण चंद्र का। ये भी बहुत बड़े अफसाना निगार हैं। तो इनके जो मशहूर अफसाने हैं, आइए उनको एक बार हम देख लेते हैं। और इनके जो अफसाने हैं वो बार बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। कृष्ण चंद्र, इनके अफसाने लिखिए आप। पूरे चांद की रात, एक तवाइफ़ का ख़त, पेशावर एक्सप्रेस, कालू भंगी, अन्नदाता, महालक्ष्मी का पुल, जामुन का पेड़, मीना बाज़ार और कुंवारी। ये कृष्णचंद्र के अफसाने हैं। एक बार मैं आपको और बतला दूँ, पूरे चांद की रात, एक तवाइफ़ का ख़त, पेशावर एक्सप्रेस, कालू भंगी, अन्नदाता, महालक्ष्मी का पुल, जामुन का पेड़, मीना बाज़ार, कुंवारी। देखिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही मेहनत मशक्क़त के बाद इस वीडियो को मैं अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। और इस वीडियो को आप लोगों के सामने बना रहा हूँ, बहुत मेहनत लगी है, क्योंकि आ, किसी भी Paper को ईज़ी करना, सॉल्व करना बहुत आसान होता है। वो सिंपल ये है कि मतलब आप एक ऑप्शन देखें, उसके बाद मतलब आप निकल जाएं। लेकिन आप जब हर ऑप्शन को देखते हैं, जब आप question का पोस्टमार्टम करते हैं तो बहुत मेहनत लगती है, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को बार बार देखिए, बार बार शेयर करिए। और वीडियो जाहिर सी बात है जब हम लोग इतना इन्फॉर्मेटिव मतलब बतलाएंगे, इतना डिटेल में जब जाएंगे तो जाहिर सी बात है वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जो बच्चे इस वीडियो को देखेंगे तो वो 20 नंबर का तो ईज़िली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हम लोग 40 question सॉल्व नहीं कर रहे हैं, हम लोग 400 question यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। <clears throat> उसके बाद अगला यहाँ पे question है, question नंबर 13, नॉवेल आग का दरिया किसकी तसनीफ़ है? बहुत ही मशहूर ये किताब है, कुर्रतुल ऐन हैदर की। कुर्रतुल ऐन हैदर की मशहूर किताब है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। अब आइए इनमें जो मतलब मशहूर हस्तियां हैं उनकी किताबों के बारे में हम लोग रुख करते हैं। सो पहला यहाँ पे नाम है ख्वाजा अहमद अब्बास। ख्वाजा अहमद अब्बास की जो मशहूर किताबें हैं, इनकलाब, लिखते रहिए आप लोग, पाँव में फूल, दिया जले सारी रात, मुसाफिर की डायरी, सोने चांदी के बुत, मैं कौन हूँ। ये अहमद अब्बास की किताबें हैं। मैं आपको और बतलाता चलूँ, पहले नंबर पे इनकलाब, दूसरे नंबर पे पाँव में फूल, तीसरे नंबर पे दिया जले सारी रात, चौथे नंबर पे मुसाफिर की डायरी, पाँचवें नंबर पे सोने चांदी के बुत, छठे नंबर पे मैं कौन हूँ। देखिए, आपको अगर कोई लफ्ज़ समझ में ना आए या कोई आपको किसी शख्स की किताब समझ में ना आए या किसी का अफसाना समझ में ना आए तो आप सिंपली कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं इंशाल्लाह आप लोगों को तसल्ली बख्श जवाब दे दूंगा, ठीक है। उसके बाद अगला यहाँ पे नाम आया है असमत चुगताई का। असमत चुगताई की जो मशहूर किताबें हैं उनमें अगर आप देखें तो एक बात ये किताब है, एक कतरा खून दूसरी किताब, छुई मुई ये तीसरी किताब, सौदाई चौथी किताब, अजीब आदमी पांचवी किताब, ज़िद्दी छठी किताब और फसादी ये सातवीं किताब। ये असमत चुगताई की मशहूर किताबें हैं जिनसे क्वेश्चंस बनते हैं एग्ज़ाम के अंदर। सो एक बात, एक कतरा खून, छुई मुई, सौदाई, अजीब आदमी, ज़िद्दी, फसादी, ये असमत चुगताई की किताबें हैं, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे question है, मीर अमन का ताल्लुक़ किस कॉलेज से था? तो मीर अमन का जो ताल्लुक़ है वो हो जाएगा फोर्ट विलियम कॉलेज से। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। आइए देखते हैं कि ये जो जितने कॉलेजेस का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है इनकी संग बुनियाद क्या है, इनकी कब बुनियाद पड़ी थी, इनका फाउंडेशन डे कब था। सो 10 जुलाई 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद पड़ी, क्योंकि इस तरह के question एग्ज़ाम में आते हैं, ठीक है। उसके बाद मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, इसकी जो बुनियाद पड़ी है 1875 के अंदर। उसके बाद दिल्ली कॉलेज की अगर मैं बात करूं तो 1825 में इसकी बुनियाद पड़ी दिल्ली कॉलेज की। उसके बाद ज़ाकिर हुसैन कॉलेज की अगर मैं आप बात करूं तो 1696 में इसकी बुनियाद पड़ी थी। ये सबसे ओल्डेस्ट कॉलेज है पूरे हिंदुस्तान का, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन कॉलेज, जो राइट now Delhi university में है, ठीक। उसके बाद पंद्रहवा यहाँ पे question है, ज़ैल में से किस किताब के मुसन्निफ़ शिबली नोमानी हैं। सो अगर आप वीडियो को बहुत ही इन्हिमाक के साथ, बहुत ही तवज्जो के साथ देख रहे हैं तो आप सिंपली टिक कर ले जाएंगे। अभी मैं बतला चुका हूँ पहले भी जब शिबली नोमानी का नाम आया था। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी, मुवाज़ना अनीस उदबी, ठीक है। और मुकदमा शेर व शायरी, urdu तनकीद पर एक नज़म, अदब और समाज, ये किसकी किताबें हैं? मुकदमा शेर व शायरी अल्ताफ़ हुसैन हाली की है। urdu तनकीद पर एक नज़र ये कलीमुद्दीन अहमद की है। और अदब और समाज ये है सैयद एहतिशाम हुसैन की, सैयद एहतिशाम हुसैन।
उसके बाद सोलहवां यहाँ पे question है, गुज़रा हुआ ज़माना किसकी तसनीफ़ है? ये किताब है सर सैयद अहमद ख़ान की। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला यहाँ पे question है, सत्तरवां question, ड्रामा खुदा हाफिज़ के मुसन्निफ़ का क्या नाम है? ड्रामा खुदा हाफिज़ के जो मुसन्निफ़ का जो नाम है वो है शौकत थानवी। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी, शौकत थानवी। <clears throat> देखिए, हबीब तनवीर हों या इम्तियाज़ अली ताज हों या आगा हश्र काश्मीरी हों या शौकत थानवी हों, इन तमाम लोगों का जो ताल्लुक़ है वो ड्रामे जैसी सिन्फ़ से है, ठीक है। ड्रामे जैसी सिन्फ़ से इन चारों शख्सियतों का, इन चारों हस्तियों का ताल्लुक़ है। सो आइए सबसे पहले हम लोग हबीब तनवीर के जो मशहूर ड्रामे हैं जो एग्ज़ाम में बार बार आते हैं उनको देखते हैं, ठीक है। सो हबीब तनवीर के जो ड्रामे हैं उनमें पहला नाम है मिट्टी की गाड़ी, दूसरा नाम है कारतूस, तीसरा नाम है शतरंज की मोहरें, चौथा नाम है लाला शोहरत राय, पांचवा नाम है आगरा बाज़ार और छठा नाम है चरिंदाज चोर। सो मिट्टी की गाड़ी, कारतूस, शतरंज की मोहरें, लाला शोहरत राय, आगरा बाज़ार और चिरिंदाज चोर, ये हबीब तनवीर के मशहूर ड्रामे हैं, ठीक है। <clears throat> उसके बाद इम्तियाज़ अली ताज के जो मशहूर ड्रामे हैं उनमें अगर आप देखें, फ़र्स्ट नंबर पे है अनारकली, सेकंड नंबर पे है चचा छक्कन, ठीक है, अनारकली और चचा छक्कन। उसके बाद अगला यहाँ पे जो नाम है आगा हशर काश्मीरी, इनके जो मशहूर ड्रामे हैं उनमें अगर आप देखें सो यहूदी की लड़की, रुस्तमो सोहराब, असीर हिर्स, आँख का नशा, खूबसूरत बला और सफ़ेद खून, ये इनके मतलब मशहूर ड्रामे हैं आगा हशर काश्मीरी के, ठीक है। सो यहूदी की लड़की, रुस्तमो सोहराब, असीर हिर्स, आँख का नशा, खूबसूरत बला, सफ़ेद खून, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अठारहवां जो question है, अठारहवां question ये है कि वो लफ्ज़ जिससे किसी की कैफियत या हालत मालूम हो उसे क्या कहते हैं? उसे सिंपल है, उसे हम लोग सिफत कहते हैं, ठीक है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद यहाँ पे उन्नीसवां question है, वो नाम जो बादशाह सरकारो दरबार से एजाज़ी तौर पर मिलता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग ख़िताब कहते हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद बीसवां यहाँ पे question है, वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना पाया जाए मगर उसका असर सिर्फ काम करने वाले यानी फ़ाइल तक रहे उसे क्या कहते हैं? उसे फ़ेल लाजिम कहा जाता है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। देखिए इतने सारे मतलब इसमें कवायद आए हैं, तो आइए इन तमाम कवायद को एक एक करके हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पे है फ़ेल, फ़ेल किसे कहा जाता है? देखिए, फ़ेल कहते हैं किसी काम के करने या होने को फ़ेल कहते हैं। जैसे करना या होना, खाना पीना सोना जागना, ये फ़ेल है, ठीक है। किसी काम के करने या होने को फ़ेल कहते हैं, जैसे करना, होना, पीना, जागना, सोना। उसके बाद ज़मीर किसे कहते हैं? ज़मीर कहा जाता है वो कलिमा है जो किसी के नाम या इस्म की जगह बोला जाए, ठीक है, जैसे हम, तुम, ठीक। यानी ज़मीर वो कलिमा है जो किसी के नाम या इस्म की जगह बोला जाए, जैसे मिसाल के तौर पे आप समझ सकते हैं हम, तुम, मैं, वो। उसके बाद सिफ़त किसे कहते हैं? ये तो सिफ़त यहाँ पे लिखा हुआ है, वो लफ्ज़ जिससे किसी की कैफियत या हालत मालूम हो उसे सिफ़त कहते हैं। <laughs> उसके बाद तनवीन किसे कहा जाता है? <clears throat> तनवीन कहते हैं दो ज़बर, दो ज़ेर या दो पेश को तनवीर कहते हैं, ठीक। उसके बाद ख़िताब की तो यहाँ पे तारीफ़ हो गई। उसके बाद लक़ब किसे कहा जाता है? लक़ब, लक़ब बोलते हैं वो नाम जो हुकूमत, इदारे या बादशाह की जानिब से एज़ाज़ के तौर पे दिया जाता है, जैसे पद्म भूषण, ख़ान बहादुर वगैरह, उसको मतलब हम लोग लक़ब कहते हैं, ठीक है। उसके बाद उर्फ़ किसे कहते हैं? उर्फ़ कहा जाता है वो नाम जो बचपन में लाड प्यार की वजह से पहचान के तौर पर पड़ जाए, जैसे कुलवा वगैरह, उसे मतलब उर्फ़ कहा जाता है। जैसे काला कोई मतलब कोई ऐसा बच्चा होता है जिसका रंग काला होता है तो उसे कुलवा वगैरह मतलब बचपन से कहा जाता है, तो उसी को उर्फ़ कहते हैं। <laughs> उसके बाद तखल्लुस किसे कहते हैं? <clears throat> तखल्लुस कहा जाता है वो मुख्तसर नाम जो शोरा अपने असल नाम की जगह रख लेते हैं और शायरी में उसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे गालिब, दर्द, फ़ानी, इसको तखल्लुस कहते हैं। उसके बाद फ़ेल मुताद्दी किसे कहा जाता है? फ़ेल मुताद्दी वो फ़ेल है जो अपने काम करने वाले यानी फ़ाइल से बढ़कर मफ़ूल को चाहे, जैसे उसने किताब पढ़ी, मैंने खाना खाया, तो ये फ़ेल मुताद्दी हो गया, यानी जिसमें फ़ाइल तक बात ना पूरी हो पाए बल्कि उसे मफ़ूल की भी ज़रूरत पड़े तो उसे फ़ेल मुताद्दी कहेंगे, ठीक। उसके बाद फ़ेल लाज़िम, फ़ेल लाज़िम की तो यहाँ पे तारीफ़ हो चुकी है, ये तारीफ़ लिखी हुई है, फ़ेल लाज़िम की तारीफ़ है। फ़ेल नाकिस किसे कहते हैं? फ़ेल नाकिस कहा जाता है वो फ़ेल है जो किसी असर को ज़ाहिर करे और किसी पर असर ना डाले, जैसे तुम बीमार थे, ठीक है। उसके बाद माज़ी नातमाम किसे कहते हैं? माज़ी नातमाम, माज़ी नातमाम को हम लोग माज़ी इस्तिमरारी भी कहते हैं, ठीक है। ये वो माज़ी है जिसमें गुज़रे हुए ज़माने में काम का जारी रहना समझा जाता है, यानी काम ख़त्म नहीं होता है। इसकी ख़ास पहचान यह है कि उसके आखिर में रहा था, रहे थे, रही थी वगैरह आता है, ठीक है। सो बीस question हमारे हो गए। इक्कीसवें question पे आने से पहले मैं यहाँ पे एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ, वो ये है कि हम लोग मतलब Jamia Millia Islamia BA honours, Arabic BA honours, Urdu BA honours, Persian BA honours, Islamic studies की तैयारी करा रहे हैं और बैच इंशाअल्लाह एक अक्टूबर 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। तीन महीने का क्रैश कोर्स है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। उसके बाद सेकंड बैच स्टार्ट होगा जनवरी से, एक जनवरी से, ठीक है। इस कोर्स के अंदर हम लोग इसी अंदाज़ में पढ़ाते हैं जिस अंदाज़ में यहाँ पे मतलब वीडियोस वगैरह बनाई जाती हैं, सेम इसी अंदाज़ में डिटेल के साथ पढ़ाया जाता है। और इस साल का हमारा सिलेक्शन रेशियो भी बहुत अच्छा है, पैंतीस बच्चों ने कामयाबी हासिल की हमारी कोचिंग से। आ, आप में से अगर कोई भी शख्स कोचिंग का पार्ट बनना चाहता है, क्योंकि आ, बहुत गाइडेंस की बहुत ज़्यादा कमी है हमारे यहाँ पे, आ, तो आप में से कोई भी शख्स अगर गाइडेंस प्राप्त करना चाहता है, अच्छे अंदाज़ में कोचिंग लेना चाहता है, तो मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उस नंबर पे कॉल करके मैसेज करके मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, आइए इक्कीसवां question देखते हैं। नज़्म रामायण का एक सीन किस शायर की तख्लीक है? सो नज़्म रामायण का एक सीन, ये नज़्म है बुर्ज नारायण चकबस्त की नज़्म है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। देखिए बुर्ज नारायण चकबस्त की जो मशहूर नज़में हैं उनमें खाक हिंद है, दर्द दिल है, मरसिया बाल गंगाधर तिलक और वेद, और एक नज़्म है इनकी बरसा बरसात। ठीक है, सो ये मशहूर नज़में हैं। एक बार और मैं काउंट करा दूँ, खाक हिंद, दर्द दिल, मरसिया बाल गंगाधर तिलक, वेद, इसी तरीके से बरसात, ये मशहूर नज़में हैं बिरज नारायण चकबस्त की। <laughs> उसके बाद अल्ताफ़ हुसैन हाली की जो मशहूर नज़में हैं उनमें अगर आप देखें तो हुब्बे वतन, मनाजात बेवा, कहना बड़ों का मानो, निशात उम्मीद, बरखारत, मिट्टी का दिया और प्याम अमल, ये मतलब नज़में हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की। उसके बाद अगर यहाँ पे मैं बात करूँ अल्लामा इकबाल की जो मशहूर नज़में हैं जिनसे क्वेश्चंस आते हैं एग्ज़ाम में, तो पहली नज़म है शिकवा जवाबी शिकवा, दूसरी है एक आरज़ू, तीसरी है तराना हिंदी, चौथी है बच्चे की दुआ, पांचवी है जावेद के नाम, छठी है तुलू इस्लाम, सातवीं है फरमान खुदा, आठवीं है परिंदे की फ़रियाद और नवीं है साक़ी नामा, दसवीं है तारिक की दुआ, ग्यारहवीं है जिब्राईल व इबलीस और बारहवीं नज़्म है मस्जिद कुर्तुबा। ये मशहूर बारह नज़में हैं जो एग्ज़ाम के अंदर पूछी जाती हैं। एक बार और सुन लीजिए और इसको नोट डाउन करते हुए चलें। शिकवा जवाब शिकवा, एक आरज़ू, तराना हिंदी, बच्चे की दुआ, जावेद के नाम, तुलू इस्लाम, फरमान खुदा, परिंदे की फ़रियाद, साक़ी नामा, तारिक की दुआ, जिब्रील व इबलीस, मस्जिद कुर्तुबा। ठीक, उसके बाद फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की जो मशहूर नज़में हैं उनमें अगर आप देखें सो बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, ये फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की बहुत मशहूर नज़्म है जो सी एन आर सी में बहुत ज़्यादा मशहूर हुई थी। सुबह आज़ादी, याद, कुत्ते, तन्हाई, दुआ, आखिरी ख़त, दो इश्क, मुलाकात, बाहर आई, इंतज़ार, ये मतलब मशहूर नज़में हैं फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की। <clears throat> सो एक बार और मैं बतलाता हुआ चलूँ।
बोल के लब आज़ाद है तेरे, सुबह आज़ादी, याद, कुत्ते, तन्हाई, दुआ, आखिरी ख़त, दो इश्क, मुलाकात, बहार आई, इंतज़ार। उसके बाद बाईसवां यहाँ पे question है, हम हैं मताए कूचो बाज़ार की तरह, उठती है हर निगाह ख़रीदार की तरह। ये शेर किस शायर का है? ये शेर है मजरूह सुल्तानपुरी का। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे question है तेईसवां, इंशाइया चारपाई किसकी तसनीफ़ है? सो इंशाइया चारपाई ये तसनीफ़ है रशीद अहमद सिद्दीकी की। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी, ठीक है। इनकी आ, बाकी अहम किताबों का अगर आ, बाकी अहम किताबें अगर हम देखें रशीद अहमद सिद्दीकी की, तो उसमें आपको मिलेगा जदीद गज़ल, शेख नियाज़ी, तंज़ियात मुज़हिकात, गंज हाय गिरामाया, हम नफसान रफ्ता। देखिए, आपको कोई भी किताब समझ में ना आए या कोई लफ्ज़ समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं इंशाल्लाह उसका आपको जवाब दे दूँगा, ठीक है। सो रशीद अहमद सिद्दीकी की किताबें एक बार और सुन लीजिए, जदीद गज़ल, शेख नियाज़ी, तंज़ियात मुज़हिकात, गंज हाय गिरामाया, हम नफसान रफ्ता, ठीक। उसके बाद कन्हैया लाल कपूर की मशहूर जो किताबें हैं उनका अगर मैं उन <clears throat> बात करूं तो उनमें आपको मिलेगा बालों पर, ब्रिज बानो, संगो खश्त, शीशा वतीशा, गुस्ताखियाँ, नए शगुफ़े और नाजुक ख़यालियाँ। ये कन्हैया लाल कपूर की किताबें हैं। बालों पर, ब्रिज बानो, संगो खश्त, शीशा वतीशा, गुस्ताखियाँ, नए शगुफ़े और नाजुक ख़यालियाँ, ठीक है। <clears throat> उसके बाद मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की कौन कौन सी किताबें हैं? इनकी किताबें हैं चिराग तले, आबे गुम, ज़रगुज़श्त, खाकम बदहम। ये चार किताबें हैं मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की, बहुत ही मशहूर हैं। चिराग तले, आबे गुम, ज़रगुज़श्त और खाकम बदहम। उसके बाद मुज्तबा हुसैन। सो मुज्तबा हुसैन की जो मशहूर किताबें हैं मेहरबान कैसे कैसे, क़त्ए कलाम और किस्से मुख्तसर, ठीक। ये चार किताबें, ये, ये तीन किताबें मुज्तबा हुसैन की हैं। ओके, अगला यहाँ पे question है चौबीसवां, अफसानवी मजमुआ वारदात के मुसन्निफ़ कौन हैं? सो अफसानवी मजमुआ वारदात के मुसन्निफ़ हैं प्रेमचंद, ठीक है, प्रेमचंद इसके मुसन्निफ़ हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। सो प्रेमचंद के और भी बहुत मशहूर अफसाने हैं और प्रेमचंद को अगर आप कहें तो Premchand is the king of Urdu अफसाना, ठीक है। प्रेमचंद को आप कह सकते हैं कि इनको बादशाह कहा जाता है urdu अफसानों का, ठीक। इनके और मशहूर जो अफसाने हैं आप उनको लिखते हुए चलें, नोट डाउन करते हुए चलें। कफन, पोस की रात, ईदगाह, दो बैल, हज अकबर, सवा सेर गेहूँ, राह नजात, बड़े घर की बेटी, शतरंज की बाजी, दुनिया का सबसे अनमोल रतन। एक बार और सुन लीजिए, कफन, पोस की रात, ईदगाह, दो बैल, हज अकबर, सवा सेर गेहूँ, राह नजात, बड़े घर की बेटी, शतरंज की बाजी, दुनिया का सबसे अनमोल रतन। ये इतने सारे मतलब मशहूर अफसाने हैं प्रेमचंद के, ठीक है। उसके बाद अगला यहाँ पे नाम है असमत चुगताई के जो मशहूर अफसाने हैं उनको मैं बतलाऊँ। सो असमत चुगताई के मशहूर अफसाने, पहला है गेंदा, दूसरा है लिहाफ, तीसरा है चौथी का जोड़ा, पांचवा है ज़िद्दी, छठा है मासूमा और सातवां है टेढ़ी लकीर। सो गेंदा, लिहाफ, चौथी का जोड़ा, ज़िद्दी, मासूमा और टेढ़ी लकीर, ये असमत चुगताई के मशहूर अफसाने हैं, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक नाम यहाँ पे लिखा हुआ है अब्दुल हलीम शरर का। तो अब्दुल हलीम शरर के बारे में मैं आप लोगों को एक पॉइंट यहाँ पे ये बतला दूँ कि अब्दुल हलीम शरर अफसानों के लिए इतने मशहूर नहीं हैं जितने मतलब नावल निगारी के लिए मशहूर हैं। सो अब्दुल हलीम शरर नावल निगारी के लिए ज़्यादा मशहूर हैं। सो इसी वजह से मैं यहाँ पे आपको अब्दुल हलीम शरर की नावल्स के बारे में बतलाऊँगा। सो फर्स्ट जो नावल है इनका वो है दिलचस्प, सेकंड नंबर पे है फिरदौस बरी, थर्ड नंबर पे है मलिक अब्दुल अज़ीज़ वरजना और फोर्थ नंबर पे है हुस्न एंजलिना, फिफ्थ नंबर पे है मंसूर मोहन्ना, फिर है कैसो लुबना, फिर है दिलकश, फिर है ज़ैदो हलावा, फिर है यूसुफ़ नजमा। सो अब्दुल हलीम शरर के नॉवेल्स एक बार आप और सुन लीजिए, दिलचस्प, फिरदौस बरी, मलिक अब्दुल अज़ीज़ वरजना, हुस्न एंजलिना, मंसूर मोहन्ना, कैसो लुबना, दिलकश, ज़ैदो हलावा, यूसुफ़ नजमा। इसके अलावा अब्दुल हलीम शरर रिसाले भी निकालते थे, न्यूज़ पेपर्स भी निकालते थे। इनके न्यूज़ पेपर्स भी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तीन बहुत ही मशहूर ये रिसाले निकालते थे। पहला है दिलगुदाज़, दूसरा है मुहज़्ज़ब, तीसरा है पर्दा इस्मत, ठीक है। उसके बाद अगला यहाँ पे question है पच्चीसवा, गुज़िश्ता लखनऊ के मुसन्निफ़ कौन है? सो गुज़िश्ता लखनऊ के जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं अब्दुल हलीम शरर। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। उसके बाद छब्बीसवां यहाँ पे question है, ज़ेल में से किस किताब के मुसन्निफ़ ख्वाजा ग़ुलाम असैयद असैयदैन हैं? सो इनमें अगर आप देखें तो आंधी में चिराग जो किताब है वो ख्वाजा ग़ुलाम असैयदैन की है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। इसके अलावा इनकी और किताबों की अगर मैं बात करूँ तो दास्तान अश्क खूं, दुनिया मेरा गांव और एक मर्द दुर्वेश, ये चार मतलब मशहूर किताबें हैं ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन की। आंधी में चिराग, दास्तान अश्क खूं, दुनिया मेरा गांव, एक मर्द दुर्वेश, ये चार मतलब मशहूर किताबें हैं। इसके अलावा हयात सादी आप जानते हैं, बार बार बतलाने की ज़रूरत नहीं है, ये अल्ताफ़ हुसैन हाली की है, शेख सादी की ज़िंदगी के बारे में। अल फ़ारूक ये शिबली नोमानी की है और ये किसके बारे में? हज़रत उमर फ़ारूक के बारे में। मुसाफिरान लंदन ये सर सैयद अहमद ख़ान का सफ़रनामा है, जब वो इंग्लिस्तान गए थे 1869 में, तब उन्होंने ये लिखा था, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे question है सत्ताईसवां, ड्रामा किस ज़बान का लफ्ज़ है? सो ड्रामा जो लफ्ज़ है वो यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद अट्ठाईसवां यहाँ पे question है, तज़किरा निकात शुरा के मुसन्निफ़ कौन है? निकात शुरा के ये जो किताब है इसके मुसन्निफ़ हो जाएंगे मीर तकी मीर। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। देखिए मीर तकी मीर को खुदाए सुखन कहा जाता है और इनकी जो किताबें हैं जो एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं निकात शुरा के अलावा, शोला इश्क और मज़ामीर, ये दो मशहूर किताबें हैं और तीसरी किताब निकात शुरा है, ठीक। उसके अलावा उनतीसवां यहाँ पे question है, जिगर मुरादाबादी का नाम क्या था? सो जिगर मुरादाबादी का जो नाम था वो अली सिकंदर था। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी, अली सिकंदर, ठीक। उसके अलावा तीसवा यहाँ पे question है, इनमें से कौन सा मजमुआ फैज़ अहमद फैज़ का नहीं है? सो अगर आप देखें तो इनमें से जो मजमुआ है जो फैज़ अहमद फैज़ का नहीं है वो फ़रोज़ा है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। बाकी नक्शे फरियादी हो या दस्ते सबा हो या ज़िंदा नामा हो, ये तीनों मतलब किसके मजमूए हैं? फैज़ अहमद फैज़ के हैं, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे question है, गालिब की पैदाइश कहाँ हुई थी? गालिब की पैदाइश हुई थी आगरा के अंदर। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी, ठीक है, आगरा। उसके बाद अगला यहाँ पे question है बत्तीसवां, जिस नज़्म के हर बंद में छः मिसरे हों उसे क्या कहते हैं? देखिए जिस नज़्म के हर बंद में छः मिसरे हों उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहा जाता है मुसद्दस। यानी कोई ऐसी नज़्म है जिसमें छः मिसरे पाए जाते हैं तो उसे मुसद्दस हम कहते हैं। उसके बाद अगर आप मुसल्लस की बात करें तो मुसल्लस ऐसी नज़्म को कहा जाता है जिसमें सिर्फ तीन मिसरे हों, ठीक है। उसके बाद मुरब्बा ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें चार मिसरे हों। मुसम्मन कहा जाता है ऐसी नज़्म जिसमें आठ मिसरे हों, ठीक है। सो मुसद्दस जिसमें छः मिसरे हों, मुसल्लस जिसमें तीन मिसरे हों और मुरब्बा जिसमें चार मिसरे हों और मुसम्मन जिसमें आठ मिसरे हों, ठीक है। उसके बाद तैंतीसवां यहाँ पे question है, ईजाज़ व इख्तिसार किस सिन्फ़ शायरी की खुसूसियात हैं? सो ईजाज़ व इख्तिसार ये आपको गज़ल में देखने को मिलते हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद चौंतीसवां यहाँ पे question है, urdu के सूफ़ी शायर की हैसियत से कौन मशहूर हैं? सो urdu के सूफ़ी शायर की हैसियत से जो मशहूर हुए हैं वो मीर दर्द मशहूर हुए हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए, ख्वाजा मीर दर्द। उसके बाद पैंतीसवां यहाँ पे question है, इनमें से कौन सी किताब शिबली की नहीं है? सो शिबली की जो किताब नहीं है, आप सिंपली इसको टिक कर ले जाएंगे।
शिबली की जो किताब नहीं है इसमें से हयात सादी नहीं है, ठीक है। हयात सादी ये किताब है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की, मैं बार बार तज़किरा करता हूँ इस किताब का। बकिया ये जो ये तीनों किताबें चाहे अल-फ़ारूक हों या अल-गज़ाली हों या मुवाज़ना अनीस व दबीर हों, ये तीनों किताबें आपको मिलेंगी अल्लामा शिबली नुमानी की, ठीक। उसके बाद छत्तीसवां यहाँ पे question है, फोर्ट विलियम कॉलेज की मशहूर तसनीफ़ कौन सी है? सो फोर्ट विलियम कॉलेज जो कलकत्ता के अंदर था उसकी जो मशहूर तसनीफ़ है आप देखें तो इसमें कौन सी तसनीफ़ हो जाएगी हमारे पास? बागो बहार। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। देखिए फोर्ट विलियम कॉलेज का यहाँ पे नाम आया है तो चलिए इसके बारे में मैं आपको बैकग्राउंड वगैरह बतला दूँ, क्योंकि सब्जेक्टिव में बहुत बार पूछ भी लिया जाता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में लिखिए, ठीक। सो फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम urdu अदब की तारीख़ में एक अहम वाक़या है। आप इसको लिखते हुए चलें। फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम urdu अदब की तारीख़ में एक अहम वाक़या है। urdu नस्र की तारीख़ में ख़ुसूसन ये कॉलेज संग मेल की हैसियत रखता है। अगरचे ये कॉलेज अंग्रेज़ों की सियासी मसलहतों के तहत अमल में आया था, लेकिन इस कॉलेज ने urdu ज़बान के नसरी अदब की तरक्की के लिए नई राहें खोल दी थीं। फोर्ट विलियम कॉलेज सरज़मीन हिंदू पाक में मगरबी तर्ज का पहला तालीमी इदारा था जो लॉर्ड वेल्जली के हुक्म पर 1800 ईस्वी में कायम किया गया था, ठीक। सत्रह सौ अट्ठानवे में जब लॉर्ड वेल्जली गवर्नर बनकर आए तो उन्होंने ये ज़रूरी समझा कि अंग्रेज़ों को अगर यहाँ हुकूमत करनी है तो उसका तकाज़ा ये है कि कंपनी के मुलाजमीन का मकामी ज़बानों और माहौल से आगाही के लिए तालीम व तरबियत का बाकायदा इंतज़ाम किया जाए। इन वजूहात की बिना पर वेल्जली ने कंपनी के सामने एक कॉलेज की तजवीज़ पेश की। कंपनी के कई ओहदेदारों ने इसकी हिमायत की और इस तरह जॉन गिलक्रिस्ट जो हिंदुस्तानी ज़बान पर दस्तरस रखते थे, कंपनी के मुलाजमीन को रोज़ाना दर्स देते थे, urdu ज़बान यहाँ पे सिखाई जाती थी। और उसके बाद बहुत सारी किताबों की इस कॉलेज के अंदर मतलब तसनीफ़ हुई और बहुत सारे लोगों ने urdu ज़बान की खिदमात में एक अहम रोल निभाया इस कॉलेज के अंदर। इतना आप लिख सकते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में, ठीक। उसके बाद सैंतीसवां यहाँ पे question है। चलिए सैंतीसवें question पे आने से पहले यहाँ पे कुछ मतलब दास्तानें हैं उनके बारे में आप लोगों को बतला दूँ। जैसे यहाँ पे एक नाम है दास्तान अमीर हमज़ा। सो दास्तान अमीर हमज़ा ये दास्तान है गालिब लखनवी की। गालिब लखनवी ने इसको लिखा है दास्तान अमीर हमज़ा को। उसके बाद आराइश महफ़िल और तोता कहानी, ये किस शख्स की दास्तानें हैं, ये किस शख्स की मतलब तसानीफ़ हैं, ये सैयद हैदर बख्श हैदरी की हैं। सो सैयद हैदर बख्श हैदरी ने मतलब बहुत सारी दास्तानें लिखी हैं, उनमें आराइश महफ़िल है, तोता कहानी है, गुलशन हिंद है, गुलजार दानिश है, किस्सा लैला मजनू है और किस्सा मेहरोमा। तो ये दास्तानें सैयद हैदर बख्श हैदरी की हैं। एक बार और सुनते हुए चलें, लिखते हुए भी चलें।
आलाइश महफ़िल, तोता कहानी, गुलशन हिंद, गुलजार दानिश, किस्सा लैला मजनू, किस्सा महरोमा, ये दास्तानें किसकी हैं? सैयद हैदर बख्श हैदरी की। और दास्तान अमीर हमज़ा ये गालिब लखनवी की, ठीक। उसके बाद सैंतीसवां है, इनमें से किस शायर को ज्ञान पीठ अवार्ड दिया गया? सो ज्ञानपीठ अवार्ड जो मिला है वो फिराक गोरखपुरी को मिला है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी, फिराक गोरखपुरी। उसके बाद अड़तीसवां question, खुदाए सुखन के शायर को कहा जाता है। अभी आ, मैंने पीछे तज़किरा किया था कि खुदाए सुखन कहा जाता है मीर तकी मीर को। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद उनतालीसवां यहाँ पे question है, मिर्ज़ा नौशा किसका लक़ब था? सो मिर्ज़ा नौशा ये लक़ब था मिर्ज़ा गालिब का। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी, मिर्ज़ा गालिब, ठीक। उसके बाद यहाँ पे चालीसवां question है, नॉवल गौदान किसकी तख्लीक है? सो नॉवल गौदान ये किताब किसकी है? बहुत बार एग्ज़ाम में पूछी जाती है। ये किताब है प्रेमचंद की, प्रेमचंद की। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। और इस तरीके से हमारे मतलब 40 question पूरे हुए। हम लोगों ने सिर्फ 40 question नहीं किए हैं बल्कि 400 क्वेश्चंस यहाँ पे सॉल्व किए हैं। इस वीडियो को आप बार बार देखिएगा और जितनी भी मतलब आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है, जितनी भी मालूमात आपको दी गई है, आप उसको नोट डाउन कर लीजिएगा और उसको मतलब बार बार पढ़िएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिन तक इस तरह की वीडियोस नहीं पहुंच पाती हैं, जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती हैं, जो जो मालूमात से भरी हुई वीडियोस होती हैं, वो नहीं पहुंच पाती हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और साथ में जो और भी मतलब पेपर्स हम लोग सॉल्व करा चुके हैं वो प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके उन वीडियोस को देखें। 2016 से लेके 2022 तक हम लोग सॉल्व करा चुके हैं, तकरीबन सात साल के पेपर्स हैं। सबसे पहले पेपर्स को देखिए, उसके बाद मतलब अगर आप सेल्फ स्टडी से एंट्रेंस क्रैक करना चाहते हैं तो आप सेल्फ स्टडी करिए, या अगर आप कोचिंग करना चाहते हैं, अगर आपकी पॉकेट मनी इजाज़त देती है तो आप मतलब हमारी कोचिंग से जुड़िए। बहुत जल्द बैच स्टार्ट हो जाएगा, एक अक्टूबर 2022 से फर्स्ट बैच स्टार्ट होगा, एक जनवरी 2023 से सेकंड बैच स्टार्ट होगा। Jamia BA Honours Urdu, Jamia BA Honours Arabic, BA Honours Persian और Jamia BA Honours Islamic Studies के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।